तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए phenomenal guruji को, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Hello and welcome friends, you watching phenomenal Guruji channel. दोस्तों अगर आप यूज़ करते हैं Samsung Galaxy M31s तो दोस्तों फाइनली यहाँ पर आ चुका है Android 11 का अपडेट। साथ में यहाँ पर आपको मिल रहा है वन you I core 3.1 का अपडेट। तो आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाले हैं, कंप्लीट रिव्यू वीडियो होने वाला है दोस्तों। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वन you I core 3.1 का अपडेट दोस्तों आ चुका है, साथ में Android 11 भी आ चुका है और इसमें दोस्तों काफ़ी ज़्यादा नए फीचर आए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं विजुअल डिज़ाइन। अलावा दोस्तों परफॉर्मेंस भी इंप्रूवमेंट की गई है, यहाँ पर बेटर कस्टमाइजेशन मिल रहा है और भी बहुत सारे फंक्शन देखने को मिल रहे हैं दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे फीचर यहाँ पर लेटेस्ट आए हैं दोस्तों। तो दोस्तों फटाफट से चेक कर लेते हैं क्या क्या फीचर हमें देखने को मिलते हैं। देखेंगे कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस देखने को मिलता है। अब सबसे पहले फीचर की बात करें तो यहाँ पर सिंपली आप किसी भी ऐप पर दोस्तों क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको नया यूज़र इंटरफेस देखने को मिलता है ऐप इन्फो का। इसके अलावा देख सकते हैं यहाँ पर आपको सिलेक्ट, रिमूव और विडजेट का ऑप्शन मिलता है दोस्तों। और यहाँ पर अगर आप विडजेट सेलेक्ट करना चाहते हैं इस ऐप का तो सिंपली यहीं से सिलेक्ट कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके यहाँ पर आपको कैलेंडर का जो विडजेट है देखने को मिल जाएगा। इसी तरीके से दोस्तों आप अदर ऐप्स के भी जो विडजेट पर क्लिक कर सकते हैं। देखेंगे आई बटन पर आप क्लिक करेंगे आपको मिल जाता है दोस्तों ऐप टाइमर का ऑप्शन। सिंपली ऐप टाइमर के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आप उसका जो लेटेस्ट जो स्क्रीन टाइम है और नोटिफिकेशन रिसीव्ड है ये सारा कुछ देख सकते हैं। इसका स्टेटस आपको देखने को मिल जाता है। काफ़ी अच्छा फीचर दोस्तों यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों गेम लॉन्चर की। तो यहाँ पर आपको लेटेस्ट गेम लॉन्चर देखने को मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा फास्ट स्मूथ है दोस्तों। और यहाँ पर आप जो है हाई लेवल के गेम खेल सकते हैं क्योंकि यहाँ पर आपको लेटेस्ट गेम लॉन्चर देखने को मिल जाता है और इसका जो लेटेस्ट अपडेट है दोस्तों आपको देखने को मिलता है। दोस्तों आप बात करते हैं यहाँ पर आपको मिल चुका है एज पैनल, जो कि आप काफ़ी समय से वेट कर रहे थे। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर एज पैनल आ चुका है और यहाँ पर आप देखेंगे आपको कंपास वगैरह देखने को मिल जाता है, रूलर वगैरह देखने को मिल जाता है। तो ये सारे फीचर दोस्तों मिलते हैं। फ्लैश लाइट वगैरह आप कंट्रोल कर सकते हैं दोस्तों। और आपको एज पैनल के कई टैब देखने को मिल जाते हैं। आपको ऐप्स के जो है लिस्ट देखने को मिल जाती है और आपको मिल जाता है कॉन्टैक्ट लिस्ट का ऑप्शन। तो आप एज पैनल पर सारे कॉन्टैक्ट लिस्ट देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको स्मार्ट सेलेक्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो यहाँ से आप और भी जो है फीचर चेक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे आपको कुछ टास्क वगैरह देखने को मिल जाते हैं जिसे आप अप्लाई कर सकते हैं और दोस्तों इसे एडिट भी कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे जो पैनल है देखने को मिल जाते हैं। स्टोर का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको और भी जो नए एज पैनल है देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप यहाँ पर एडिशनली ऐड कर सकते हैं। बहुत सारे आपको एज पैनल की लिस्ट देखने को मिल जाती है, तो अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं जो भी एज पैनल आपको चाहिए। तो यहाँ पर सिंपली उसे डाउनलोड करके आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये कुछ आपको फीचर देखने को मिलता है दोस्तों। बहुत सारे एज पैनल दिए गए हैं जिसे आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों आप बात करते हैं नेक्स्ट फीचर की। दोस्तों सिंपली आप आएंगे नोटिफिकेशन के अंदर, तो दोस्तों देख सकते हैं कुछ इस तरीके का आपको जो है नोटिफिकेशन स्टाइल दो तरीके का देखने को मिलता है, यानी कि ब्रीफ, डिटेल। सिंपली आप इस पर क्लिक कर सकते हैं दोस्तों और इसे अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों ब्रीफ पॉपअप सेटिंग का भी ऑप्शन मिलता है आपको। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मिलता है एज लाइटिंग स्टाइल का सपोर्ट। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों आपको एज लाइटिंग का सपोर्ट मिल जाता है। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं जिस तरीके का आपको स्टाइल रखना है, तो यहाँ पर आप मैनुअली उसे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये कुछ आपको फीचर मिलता है दोस्तों। इसके अलावा देखेंगे नोटिफिकेशन का जो स्टाइल है वो भी चेंज हो चुका है दोस्तों। कुछ इस तरीके से नोटिफिकेशन का इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। और साथ में दोस्तों कलर वगैरह भी आपको देखने को मिल जाते हैं। ऐप कलर आप रख सकते हैं, ऐप का अकॉर्डिंग जो है कलर आपको देखने को मिलेंगे, या फिर यहाँ पर आप कोई भी कलर अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों, वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपको और भी कलर के कॉम्बिनेशन मिलते हैं तो आप यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। सेटिंग मिल जाती है जिसे आप यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं, ड्यूरेशन वगैरह सेट कर सकते हैं और इसे अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको मिलता है कलर बाय कीवर्ड का ऑप्शन, और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप जो कीवर्ड के अकॉर्डिंग यहाँ पर कलर सेट कर सकते हैं ऐप्स के, तो वैसा आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आपको मिलता है show even while screen is off, तो इसे आप ऑन कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों बैक चलते हैं और आपको अगले फीचर बताते हैं। दोस्तों नेक्स्ट फीचर की बात करें तो यहाँ पर आप लॉक स्क्रीन पर क्लिक करेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपको मिलता है एक ऑप्शन ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों आपको क्लॉक स्टाइल का ऑप्शन मिलता है। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको क्लॉक की बहुत सारी स्टाइल देखने को मिल जाती है एओडी पर, जिसे आप यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आप मैनुअली कोई यहाँ पर गैलरी से इमेजेस लगाना चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं, थीम्स वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको ऐड जिफ का ऑप्शन मिलता है दोस्तों, भी आप जिफ यूज़ करना चाहते हैं दोस्तों यहाँ पर आप कर सकते हैं और इसे डन पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। तो ये कुछ कमाल का फीचर दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों नेक्स्ट फीचर की बात करें तो यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिलता है वॉलपेपर सर्विस का। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर दोस्तों आपको डायनेमिक लॉक स्क्रीन मिल जाती है, इसकी सेटिंग्स मिल जाती है और यहाँ पर आपको ग्लैंस ऑन सैमसंग देखने को मिल जाता है दोस्तों। डायनेमिक लॉक स्क्रीन पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो वॉलपेपर की लिस्ट है देखने को मिल जाती है दोस्तों। यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारी कैटेगरीज दी गई है। अब यहाँ पर अप टू फाइव कैटेगरीज को आप एक साथ सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आपको तरह तरह के लॉक स्क्रीन में वॉलपेपर देखने को मिल जाएंगे। तो ये कुछ आपको फीचर देखने को मिलता है दोस्तों।
यहाँ पर सिक्योरिटी पैच की बात करें तो दोस्तों 1 मार्च 2021 का आपको सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है। और आप देख सकते हैं ये है सिक्योर फोल्डर का लेटेस्ट वर्जन जो कि आपको देखने को मिलता है Samsung Galaxy M31s के अंदर। और साथ में यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो बैकग्राउंड है ट्रांसपेरेंट हो चुका है दोस्तों। यहाँ पर आपको थ्री डॉट्स का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पर आपको और भी जो फीचर हैं देखने को मिल जाते हैं सिक्योर फोल्डर के। सिंपली आप सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे तो वो सारे फीचर दोस्तों आपको देखने को मिल जाएंगे और सारी सेटिंग्स वगैरह देखने को मिल जाएगी, जिसे आप चेंज वगैरह कर सकते हैं और इसमें जो भी आप अप्लाई करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो ये सारे फीचर आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे, आपको यहाँ पर मिल जाता है बैटरी एंड डिवाइस केयर का ऑप्शन। और यहाँ पर आप देखेंगे सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको लेटेस्ट यूआई वाला जो है यहाँ पर डिवाइस केयर देखने को मिल जाता है। इसमें आपको बहुत सारे फीचर मिलते हैं दोस्तों। एडवांस प्रोटेक्शन का आपको यहाँ पर सपोर्ट मिलता है। और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, आप थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑटोमेशन का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आप जो सारा जो कंटेंट है ऐप्स का मूव कर सकते हैं एसडी कार्ड में, तो ये आपको फीचर देखने को मिल जाता है दोस्तों। इसे यहाँ से मूव कर दिया गया है दोस्तों, तो ये अब आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। दोस्तों नए फीचर की तो यहाँ पर आप देखेंगे प्राइवेसी के अंदर आपको बहुत सारे फीचर देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों आपको नया इंटरफेस देखने को मिलता है, जो कि नया यूज़र इंटरफेस दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे अगर आपको एड्स वगैरह नहीं चाहिए तो यहाँ पर आप रिसीव मार्केटिंग इन्फॉर्मेशन को यहाँ पर ऑफ़ कर सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर आपको एड्स वगैरह देखने को नहीं मिलेंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पर मैनुअली इसे चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप बैक जाते हैं, यहाँ पर आपको इसके बाद दोस्तों आपको सर्च का जो ऑप्शन मिलता है सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अब आपको टैग्स के ऑप्शन मिल जाते हैं दोस्तों। सिंपली आप थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सारे टैग्स की जो लिस्ट है देखने को मिल जाएगी, जिसे आप यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। तो टैग्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर फीचर दोस्तों यहाँ पर बांट दिए गए हैं। तो सिंपली आप कोई भी टैग पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको उससे रिलेटेड फीचर देखने को मिल जाएंगे, तो आप डायरेक्टली यहाँ से इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये कमाल का फीचर दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट फीचर की। तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर आपको मिलता है एडवांस फीचर का ऑप्शन। यहाँ पर अब आपको मिल रहा है दोस्तों एंड्रॉयड ऑटो का ऑप्शन, यानी कि अगर आप कार वगैरह कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप कनेक्ट कर सकते हैं अपने स्मार्टफोन से। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं नेक्स्ट फीचर की। तो यहाँ पर आपको double tap to turn on screen के साथ आप टर्न ऑफ स्क्रीन का ऑप्शन भी मिल जाता है दोस्तों। तो सिंपली आप क्लिक करेंगे तो डबल टैप करेंगे तो यहाँ पर स्क्रीन ऑफ हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देखेंगे डबल टैप करते हैं तो स्क्रीन ऑफ होती है, डबल टैप करते हैं तो स्क्रीन ऑन हो जाती है दोस्तों। तो ये कमाल का फीचर आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों अब बात करते हैं नेक्स्ट फीचर की। तो यहाँ सिंपली आप ऐप्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों अब आपको यहाँ पर चूज़ डिफ़ॉल्ट ऐप्स का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा। और इसके साथ ही दोस्तों सैमसंग ऐप सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे तो सैमसंग ऐप की जितनी सेटिंग है दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी।
दोस्तों अब बात करते हैं डेवलपर ऑप्शन की। डेवलपर ऑप्शन के अंदर भी आपको नए फीचर देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों आपको मिलता है ग्राफिक ड्राइवर का ऑप्शन। तो अलग अलग ऐप्स में आप जो है ग्राफिक ड्राइवर दोस्तों अप्लाई कर सकते हैं और आप इसे ऑन भी कर सकते हैं। तो आपको जो काफ़ी ज़्यादा स्मूथनेस देखने को मिलेगी दोस्तों, यानी कि अगर आप गेम वगैरह इंस्टॉल करते हैं तो उसमें आप ग्राफिक ड्राइवर वगैरह यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आपको मैनुअल फीचर देखने को मिल जाता है। इसके बाद दोस्तों आपको शो रेफरेंस रेट का ऑप्शन मिलता है, यानी कि आप रेफरेंस रेट चेक कर सकते हैं दोस्तों कि कितना रेफरेंस रेट आपके स्मार्टफोन में आपको मिलता है, तो इसे आप चेक कर सकते हैं। ये आपको कमाल का फीचर देखने को मिलता है। जीपीयू वॉच देखने को मिल जाता है। सीपीयू का जो भी स्टेटस है, जीपीयू का जो भी स्टेटस है दोस्तों, यहाँ पर आप होम स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो ये फीचर कमाल का आपको देखने को मिल जाता है, तो इसे आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं नेक्स्ट फीचर की। तो आप आएंगे कनेक्शन के अंदर, इसके बाद आप मोबाइल हॉटस्पॉट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद मोबाइल हॉटस्पॉट पर क्लिक करके यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे अब आपको यहाँ पर बैंड जो सिलेक्शन है देखने को मिलता है। सिंपली कॉन्फ़िगर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप बैंड सेलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों 2.4 गीगाहर्ट्ज़ या फिर आप 5 गीगाहर्ट्ज़ पर सेट कर सकते हैं। तो ये कमाल का फीचर दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है। बात करते हैं दोस्तों नोटिफिकेशन पैनल की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का आपको नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको स्कैन क्यूआर कोड का ऑप्शन मिलता है, आई कंफर्ट शील्ड का ऑप्शन मिलता है दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर सिक्योर फोल्डर का भी ऑप्शन मिलता है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर आप कॉल्स वगैरह अटेंड कर सकते हैं, जो भी सिम में आप यहाँ पर कॉल करना चाहते हैं यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, टेक्स्ट मैसेज सेलेक्ट कर सकते हैं और मोबाइल डाटा भी यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी सिम में आप अप्लाई करना चाहते हैं। और बाकी यहाँ पर दोस्तों टाइमिंग वगैरह जो है आपको आप सेंटर पे देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको एडिट बटन का ऑप्शन मिलता है, या फिर आप यहाँ पर क्लिक करके जो प्लस का आइकन है इससे भी आप जो विडजेट वगैरह ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको क्विक पैनल लेआउट का ऑप्शन मिलता है। तो अगर आप डिवाइस और मीडिया बटन को शो करना चाहते हैं तो सिंपली आप इस पर क्लिक कर सकते हैं, या फिर आप इसे ऑफ भी कर सकते हैं दोस्तों, तो आपको वो देखने को नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं, आपको ये फीचर कमाल का देखने को मिल जाता है। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट फीचर की। तो यहाँ पर आप सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे, इसके बाद दोस्तों स्टेटस बार पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको मिलता है बैटरी परसेंटेज का ऑप्शन। इसके बाद नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन मिलता है दोस्तों। इसे ऑन करने के बाद दोस्तों जो भी नोटिफिकेशन आपके आएगा और आपने उसे स्वाइप कर दिया है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आपसे गलती से स्वाइप भी हो गया है या फिर वो हट गया है तो यहाँ पर आपको उसका रिकॉर्ड जो है देखने को मिल जाएगा। तो ये कमाल का फीचर आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों अब बात करते हैं नेक्स्ट फीचर की। तो यहाँ पर आपको फ्लोटिंग नोटिफिकेशन अब दो टाइप के मिलते हैं, यानी कि बबल्स में आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलते हैं, कुछ इस तरीके का आपको एनिमेशन देखने को मिलेगा। इसके बाद दोस्तों स्मार्ट पॉपअप व्यू में आप देख सकते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का आपको एनिमेशन पॉपअप व्यू में देखने को मिलेगा। तो ये फीचर दोस्तों आपको फ्लोटिंग नोटिफिकेशन का देखने को मिल जाता है।
इसके बाद दोस्तों आपको नोटिफिकेशन रिमाइंडर का ऑप्शन मिलता है, तो सिंपली आप इसे अलाउ कर सकते हैं और यहाँ पर आप टाइमिंग वगैरह सेट कर सकते हैं, तो आपको वो जो नोटिफिकेशन का रिमाइंडर है देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपको वायरलेस इमरजेंसी अलर्ट्स देखने को मिलता है। कोई भी नेचुरल डिज़ास्टर वगैरह आते हैं दोस्तों तो उसका नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे जो यहाँ पर आपको थ्रेट्स हैं देखने को मिलते हैं, जिसे आप यहाँ पर इनेबल कर सकते हैं और आपको अलर्ट यहाँ पर किया जाता है दोस्तों। तो ये फीचर आपको कमाल का देखने को मिल जाता है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों डायलर पैड की। तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरीके का आपको डायलर पैड देखने को मिलता है और यहाँ पर दोस्तों आपको थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मिलता है सेटिंग्स का ऑप्शन। सिंपली आप सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको रिकॉर्ड कॉल, ब्लॉक नंबर और कॉलर आईडी स्पाम प्रोटेक्शन भी मिल जाता है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों आपको कॉल बैकग्राउंड मिलता है। आप जो भी सिम में अप्लाई करना चाहते हैं दोस्तों कॉल बैकग्राउंड आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। साथ में दोस्तों अगर आपको कोई लेआउट चाहिए तो यहाँ पर आपको दो तरीके के लेआउट देखने को मिलते हैं जिसे आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको बैकग्राउंड का ऑप्शन मिलता है, तो आप मैनुअली जो भी इमेज बैकग्राउंड में लगाना चाहते हैं वो आप यहाँ पर लगा सकते हैं। तो सिम वन सिम टू आप यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों call display while using apps का ऑप्शन मिलता है दोस्तों। तो आपको जो पॉपअप व्यू में चाहिए या फिर आपको फुल स्क्रीन में जो है कॉल स्क्रीन चाहिए या फिर आपको मिनी पॉपअप में चाहिए, तो इस तरीके से आप इसे भी अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पर आपको ये सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद दोस्तों बैक चलते हैं। वाईफाई कॉलिंग आप यूज़ कर सकते हैं दोस्तों, तो ये कमाल के फीचर मिलते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको मेक वीडियो कॉल यूजिंग में डुओस का ऑप्शन भी मिल जाता है दोस्तों, यानी कि आप थर्ड पार्टी ऐप भी यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं वीडियो कॉलिंग में। तो ये आपको कमाल का फीचर देखने को मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं कैमरा की। तो यहाँ पर आप देखेंगे सिंगल टेक पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सिंगल टेक के कई ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं दोस्तों, जैसा कि फ़िल्टर्स फ़ोटो हैं, वाइड क्रॉप्ड शॉट्स हैं, स्पीड इफेक्ट क्लिप्स हैं, जो कि आप यहाँ पर इन तीनों फ़िल्टर्स को अप्लाई कर सकते हैं और एक अच्छा जो है यहाँ पर सिंगल टेक ले सकते हैं। तो ये कमाल का फीचर दोस्तों आपको देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर आप वीडियोस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर अब आपको फ्रंट में ही जो है एफ पी एस सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। साथ में यहाँ पर वीडियो क्वालिटी रेजोल्यूशन वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं, तो ये आप मैनुअली यहाँ पर कर पाएंगे। इसके बाद मोर पर आप क्लिक करेंगे तो कुछ इतने ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे दोस्तों। दोस्तों नेक्स्ट फीचर की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है मैसेज का ऑप्शन। सिंपली आप थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों आपको ट्रैश का ऑप्शन मिल रहा है। तो यानी कि अगर आप कोई भी मैसेज डिलीट कर देते हैं तो वो ट्रैश में चला जाएगा दोस्तों, और यहाँ पर आप उसे थर्टी डेज़ तक रिकवर कर सकते हैं। तो ये कमाल का फीचर आपको देखने को मिलता है दोस्तों।
इसके अलावा दोस्तों आपको एडिट का ऑप्शन मिलता है, तो आप इसे एडिट वगैरह कर सकते हैं और डिलीट वगैरह भी कर सकते हैं डायरेक्ट। तो सिंपली एम्प्टी पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप डिलीट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से मैसेज डिलीट हो जाएंगे। तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर मैसेज को रिकवर कर सकते हैं, आपको ट्रैश का ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट फीचर की। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको मिलता है माई फाइल्स का ऑप्शन, यानी कि माई फाइल्स का जो इंटरफेस है कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है। इसमें आपको इंस्टॉलेशन फाइल के साथ कॉम्प्रेस्ड फाइल भी देखने को मिल जाते हैं दोस्तों। और यहाँ पर आप देखेंगे आपको एनालाइज स्टोर भी मिलता है दोस्तों, जो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन देता है, जिसे आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर अभी आप थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको ट्रैश का ऑप्शन मिलेगा दोस्तों, यानी कि कोई भी फाइल, म्यूज़िक, डाटा जो भी आप यहाँ पर डिलीट कर देते हैं उसे आप 30 दिन तक रिकवर कर सकते हैं, आपको ट्रैश फाइल में देखने को मिल जाएगा दोस्तों। अब बात करते हैं गैलरी की। तो सिंपली आप देख सकते हैं गैलरी का इंटरफेस काफ़ी अच्छा है दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे पिक्चर एल्बम स्टोरीज का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। इसके ऊपर थ्री लाइन्स पर आप क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप सारे ऑप्शन मेंशन कर दिए गए हैं, जिसे आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं और इसे यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा भी यहाँ पर आपको भी ट्रैश का ऑप्शन मिलता है दोस्तों। यहाँ पर भी आप कोई डिलीट करते हैं किसी भी इमेज को तो यहाँ पर वो सेव हो जाती है, यानी कि आप 30 दिन तक इसे रिकवर कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपको ट्रैश का ऑप्शन मिलता है। तो ये काफ़ी अच्छे फीचर हैं दोस्तों जो आपको Samsung Galaxy M31s में देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों कॉन्टैक्ट के अंदर भी आपको ट्रैश का ऑप्शन मिलता है और इसे भी दोस्तों 30 दिन कर दिया गया है, यानी कि आप कोई भी कॉन्टैक्ट नंबर डिलीट कर देते हैं तो यहाँ पर आपको ट्रैश में देखने को मिल जाएगा, जिसे आप वहाँ से रिकवर भी कर सकते हैं। तो ये कमाल का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।